आज हम पढ़ेंगे काव्यखन प्रथम पाट कवीर की साखियां इसके लिए साखियों में चलने से पहले हमें कवीर की जीवन के बारे में जानना अवश्यक है इनकी प्रमुक रशनाई थी बीजग, कवीर ब्रंथावाली और कवीर वच्चनावाली बीजग के तीन भाग हैं जिसमें पहला साखि, दूसरा सबद, तीसरा रमैन साखि में इन्होंने गुरू के विशय में बताया है, सबद में इश्वर के विशय में बताया है और रमैनी में एक ज्ञान की चर्चागी है जो की परमार्थ का ज्ञान है कवीर के जीवन परिचय के बारे में जानने के लिए सबसे पहले हम जन्म की और चे रहेंगे कि कवीर का जन्म 1398 में अम्रत्यू 1518 इस्वी में पुई थी छोटे से दोहे के बारे में हम इनके जीवन की घटना को जानेंगे जना ब्राहमडी विद्वानी था कासी सर में जन्म लिया तंत वाहि नीरू नीमानी पालन कविरा दास किया रमानन्द के परमशेश थे जाति पाति का भेद मिटाया पांच मेल खिचडी भाशालेक निराकार ब्राहम रूप सिखाया जना ब्राहमडी विद्वानी था अथार इनका जन्म ब्राहमडी विद्वा के गर्व से हुआ था परन्तु नीरू नीमा नामक मुसलिम दमपति ने इनका पालन पुशर किया हिंदू घर में जन लेने के कारण कुछ लोगों का मत है ये हिंदू है और मुसलिम द्वारा पालन पुशर किये जाने के कारण इनको मुसल्मान भी माना जाता है परतु कवीर दास निर्गुन ब्रह्म के उपासक थे वो एक इश्वर वाद में विश्वास रखते थे वो कहते थे कि इश्वर की कोई जाती नहीं इश्वर एक है रमानंद के परमशिष्य थे वो रमानंद के शिष्य थे उन्होंने रमानंद के शिक्षाओं से ही जाती पाती धर्म में जाती और पाती के भेद को मिटा दिया था अपनी रश्णाओं में उन्होंने जाती पाती के भेद का विखंडन किया है उनकी भाषा पचमेल खिचड़ी थी और जिसके माध्यम से उन्होंने ब्रह्म का निराकार रूप स्विकार किया है कवीर दास जी का जीवन परिचे कवीर दास जी का जीवन परिचे जानने के बाद अब हमें उनकी प्रथम रचना साखी की ओर चल दी है तो चलिए कुछ साखियों के पाद दोहे देखते है मान सरूवर सुभर जल हनसा केली करा ही मुक्ता फल मुक्ता चुगे अब उड़ी अनन्त न चाही मान सरूवर मन के सरूवर को कहा है जो मनुष्य में नहीं थै सुभर भरा हुआ सुभर का अर्थ है भरा हुआ जो आत्मा रूपी जल भरा हुआ है मनुश्य के हिर्दे में आत्मा रूपी जल भरा हुआ है हंसा केली करा ही जिसमें आत्मा रूपी हंस जिसके अंदर आत्मा रूपी हंस क्रीडा करता है मुक्ता फल मुक्ता चुगे और मुतियों की माला उस मुतियों की माला सत्य रूपी मुतियों की माला मुक्ता चुकती है अब उड़ी अनंत न जाहे और जिसको ईश्वर के ज्ञान का प्राप्त हो जाता है वो उड़कर अन्यतर कहीं भी नहीं जाना चाहता अथार्त जिस व्यक्ति को ब्रह्म की का ज्यान हो जाता है वो किसी अन्य की भक्ति की और जाने की चेस्ठा नहीं करता दूसरा दोहा है प्रेमी ढूंडत मैं फिरों प्रेमी मिले न कोई प्रेमी को प्रेमी मिले सब विश्य अम्रत होई कवीर दास जी कहते हैं मैं प्रेमी अथार्त ज्यानी को ढूंता है अथार्त ज्यान को ढूंता हूं पर प्रेमी मिले न कोई मुझे कोई भी ज्यानी व्यक्ति कोई भी नहीं मिलता है जिसे इश्वर की सत्यता का ज्यान हो प्रेमी को प्रेमी मिले जब इश्वर के मानने व जीवन के, हिर्दै के सारे कलह दूर हो जाते हैं, अज्ञान दूर हो जाता है और ज्ञान प्राप्त हो जाता है थर दो है हस्ती चड़िये ग्यान को, सहच दुडीचा डारी कवीर दास जी कहते हैं कि जिस पकार से हाथी पर चाड़ करके मनिश्य अपने को महान समझता है तो हमें ऐसी हाथी पर नहीं चाड़ना चाहिए बलकि हमको ऐसी उचाई चुना चाहिए जो ग्यान की उचाई हो सहज दुलीचा डारी और सहज स्वताह आसानी से दुलीचा कालीन को कहते हैं या आसन को कहते हैं आराम से आसन डाल करके ज्यान की खोज करना चाहिए या ज्यान पन मनन करना चाहिए स्वान रूप संसार है ज्यान का मनन करना चाहिए दूसरों के बारे में नहीं सोचना चाहिए क्योंकि ये संसार क्या है स्वान रूप है स्वान अथार्थ कुत्ता स्वान अथार्थ कुत्ता तो ये संसार कुत्ते के रूप है कुत्ते के रूप में है भूखन दे जखमारी वो जिस पकार से की कुत्ता हाथी को देखकर भौकता है लेकिन हाथी अपनी गती को नहीं ट्याकता उसी तरह हमें भी इस संसार में मुर्खों को भूकने देना चाहिए उनको जख मारने देना चाहिए लेकिन हमें अपना समय व्यर्थ नहीं गवाना चाहिए हमें इश्वर के ज्यान की खोज करते रहना चाहिए